फ्रेंड, जैसे कि मैं आपको पिछले वीडियोस में बता चुकी हूँ, मैंने होस्टिंग चेंज कर ली है। जो मेरी होस्टिंग थी वो थी हीरो होस्टिंग पे। उसके बाद वहाँ पे मेरा जो लोड है साइट का वो ज़्यादा होने लगा, तो मैंने यहाँ पे Hostinger पे शिफ्ट कर लिया है। तो आप भी चाहें तो Hostinger ले सकते हैं। अभी यहाँ पे ऑफर चल रहा है, जो मैंने आपको लिंक अभी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उस डिस्क्रिप्शन से अगर आप परचेज करते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। जैसे कि मैं आपको बता देती हूँ, ये जो Hostinger प्लान है, जैसे अगर मान लिया कि हमने यहाँ पे वन फोर्टी नाइन का प्लान सेलेक्ट किया है, मैं इसको ऐड टू कार्ट करती हूँ। इसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और किसी भी ऑप्शन पे जाएंगे। अगर हम चलिए मान लेते हैं कि बारह मंथ वाला ही हमने सेलेक्ट किया, तो इसको सेलेक्ट करने के बाद अगर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ पे अमाउंट दे सकते हैं कितना हो रहा है, थ्री थ्री एट फोर हो रहा है। तो आप इसका ट्वेंटी परसेंट माइनस करके देख लीजिए कितना होता है। जैसे मैं अभी आपके सामने कैलकुलेटर ओपन कर लिया है मैंने, मैं यहाँ पे अमाउंट डाल देती हूँ ये वाला, और इसके बाद हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी से और डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, तो six seven six point eight four eight का आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा, यानी कि ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा यहाँ पर। ट्रायल के लिए मैं अभी आपके सामने दिखा भी देती हूँ कि आपको कैसे करना है। जैसे अभी आप यहाँ पे अमाउंट देख सकते हैं double three eight four point two four आ रहा है, ठीक है। तो इस वाले अमाउंट में से double three eight four point two four minus जो ट्वेंटी परसेंट है हमारा six seven six point eight four eight को अगर हम माइनस करते हैं तो two seven zero seven amount आना चाहिए आपका। तो अभी मैं आपको अपना जो लिंक है मेरा, जैसे मैंने यहाँ पे मेरा डिस्क्रिप्शन, ये मेरी वीडियो है तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है, मैं इसी लिंक पे क्लिक कर देती हूँ। लिंक पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे आते हैं। इसके बाद मैंने इसको ऐड टू कार्ट किया वन फोर्टी नाइन वाले प्लान को। अभी आप देखेंगे यहाँ पे ये अमाउंट जो है वो अपने आप ट्वेंटी परसेंट माइनस होकर आ रहा है one nine one point two zero, जो यहाँ पे टू थ्री नाइन का था, ठीक है। ट्वेल्व मंथ देख सकते हैं आप यहाँ पे, और यहाँ पे भी ट्वेल्व मंथ्स है। इसको सेलेक्ट करते हैं और इसके बाद हम नीचे अमाउंट देख लेते हैं अब कितना आ रहा है। तो अभी आप देखिए two seven zero seven point three nine जितना मैंने आपको बताया था कैलकुलेट करके उतना ही आपको आ रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है ट्वेंटी परसेंट रेफरल डिस्काउंट। अगर आप मेरे दिए हुए लिंक से परचेज करते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ। तो अभी आप देख सकते हैं मैं अपने Hostinger के डैशबोर्ड में हूँ और ये मेरी जो अभी वेबसाइट है वो यहाँ पे रन हो रही है और मुझे यहाँ पे एक subdomain create करना है। तो सबसे पहले तो हम जानेंगे कि subdomain कैसे क्रिएट करते हैं और subdomain create करने के बाद उसके अंदर wordpress कैसे इंस्टॉल करते हैं और फिर एस एस एल कैसे इंस्टॉल करते हैं, वो सारा मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इस पे subdomain create करने के लिए आपको यहाँ पे जाना है। आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे होस्टिंग लिखा हुआ है, इसके यहाँ पे आपको मैनेज में क्लिक करना है। चाहे आप जिस भी होस्टिंग प्रोवाइडर का होस्टिंग यूज़ कर रहे हो, हर जगह पे आपको यहाँ पे डोमेन्स का ऑप्शन मिलता है, डेटाबेस वगैरह सब, फाइल मैनेजर वगैरह सब कुछ होता है। आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको Hostinger का बता रही हूँ, लेकिन अगर आपको किसी और होस्टिंग के ऊपर भी subdomain create करना हो तो आप वहाँ पे इजीली क्रिएट कर सकते हैं। कुछ कंपनीज जो है वो आपको पांच subdomain create करने का ऑफर देती हैं, कुछ टेन, कुछ हंड्रेड, कुछ थाउजेंड, कुछ अनलिमिटेड वाले प्लान्स भी होते हैं। तो अभी हम यहाँ पे यहाँ पे subdomain create करने के लिए हम यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे आपको डोमेन्स का ऑप्शन है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको नीचे यहाँ पे subdomain ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे subdomain का नेम देना है। तो ये भी आप देखेंगे यहाँ पे dot youth info Hindi dot com already यहाँ पे आ रहा है। उससे पहले आ, मुझे यहाँ पे स्टोरीज़ के लिए मुझे बनाना है, मैं वेब स्टोरीज़ बनाने के लिए subdomain का यूज़ करती हूँ। तो मुझे यहाँ पे यू एस की वेब स्टोरी बनानी है, तो मैंने यहाँ पे नेम दे दिया यू एस ए स्टोरीज़ का। इसके बाद हम यहाँ पे custom folder for subdomain पे क्लिक कर देंगे।
और इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ भी नाम दे देना है अपनी डायरेक्टरी का। तो मैं यहाँ पे फिर से यहाँ पे यही नाम दे देती हूँ, या फिर आप चाहें तो यहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं। तो ये जो public H T M L directory होगा उसको अपने आप ये यहाँ से ले लेगा। तो मैंने इसको चेक कर दिया, या फिर आप चाहें जो भी अपने मर्जी से यहाँ पे रख सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको अपनी मर्जी से ही डाल देती हूँ यू एस स्टोरीज। उसके बाद आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है। ये अब आप यहाँ पे देख सकते हैं subdomain क्रिएटेड सक्सेसफुली का मैसेज आ गया आपके पास। यहाँ पे जो subdomain है वो क्रिएट हो चुका है। subdomain create होते ही आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में वर्डप्रेस का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको जाना है, वर्डप्रेस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ओवरव्यू पे क्लिक कर देना है। ओवरव्यू पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अभी आप देखेंगे मेरे यहाँ पे जो वेबसाइट है उसका यहाँ पे सब कुछ सेटअप ऑलरेडी हो रखा है, इसलिए यहाँ पे ऐसा शो कर रहा है। इसमें कैशे वगैरह सब कुछ फ्री आता है। जो होस्टिंगर की होस्टिंग होती है उसके अंदर यहाँ पे देख सकते हैं आप लाइट स्पीड जो कैशे क्लियर है ये यहाँ पे आपको फ्री में देता है, तो आप इसको चाहे तो इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके बाद क्या है, यहाँ पे मेरी वेबसाइट है ऑलरेडी आ रही है, तो अभी हमें यहाँ पे subdomain यूज करना है। तो मेरे को यहाँ पे subdomain का ऑप्शन, जैसे आप यहाँ पे एरो बटन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे subdomain दिखने लगेगा। तो अभी हम subdomain पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे वर्डप्रेस को इंस्टॉल करेंगे। तो subdomain पे क्लिक करते ही अभी आप देखेंगे डिटेक्ट वर्डप्रेस आ रहा है। तो यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है, नीचे वाले ऑप्शन पे इंस्टॉल वर्डप्रेस पे। तो यहाँ पे हमें यहाँ पे इंस्टॉल कर देना है, इसको इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे यू अपनी वेबसाइट का कोई टाइटल देना है, मैंने इसको एक टाइटल दे दिया। इसके बाद यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर का यूजर नेम पूछ रहा है, तो आप यहाँ पे कुछ भी अपना यूजर नेम डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे अपना यूजर नेम डाल दिया और यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डालने का ऑप्शन आता है, तो आप यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डाल सकते हैं और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो सबसे अपडेटेड वर्जन ऑफ वर्डप्रेस का होता है वो पिक कर लेता है। आप चाहें तो ओल्डर वर्जन भी यूज़ कर सकते हैं, पर न्यूअर रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है। तो मैंने यहाँ पे ये रहने दिया है और यहाँ पे आप लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, तो मैंने इंग्लिश पे ही छोड़ रखा है। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, सीधा इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो वर्डप्रेस है वो फटाफट से इंस्टॉल हो जाएगा। तो अभी हमने इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया। अभी आप देखेंगे तो ये जो हमारा मैंने subdomain बनाया है, यहाँ पर जो वर्डप्रेस है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। और इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो एस एस एल है वो भी एक्टिव हो चुका है। एस एस एल सर्टिफिकेट जो है वो होस्टिंगर में फ्री आता है, फ्री में मिलता है। और भी बहुत सारी होस्टिंग कंपनीज होती है जो S S L certificate free देती है, तो होस्टिंगर में भी है ये। तो ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो चुका है। अगर नहीं इंस्टॉल हुआ रहेगा तो आपको यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करना रहता है, वो इंस्टॉल हो जाता है। अभी हमारा वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के बाद जो नेक्स्ट है वो हमारा है कि हमें अपना डैशबोर्ड ओपन करना है। यहाँ पे मैंने डब्ल्यू पी लॉगिन का लिंक डाल दिया है, जो मेरा ये U S stories dot youth info Hindi dot com बनाया था वो यहाँ पे मैंने डाल दिया। उसके बाद मैंने डब्ल्यू पी लॉगिन डाला है और अब मैं उस यूजर नेम से लॉगिन करूंगी जो मैंने वहाँ पे डाला था। तो मैंने ये डाल दिया। उसके बाद मैं इसको लॉगिन पे क्लिक कर दूंगी तो ये लॉगिन हो जाएगा। अभी जब WordPress new new fresh open होता है तो कुछ ऐसा दिखता है। वर्डप्रेस इंस्टॉल होने के बाद कुछ आपको ज़रूरी प्लगइन्स वगैरह इंस्टॉल करनी रहती है ताकि आपकी जो साइट है वो अच्छे से रन हो सके। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आप होस्टिंगर पर कैसे एक subdomain create कर सकते हैं और उसके बाद उसके ऊपर वर्डप्रेस इंस्टॉल करके अपनी वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद इसको आपको जिस भी तरीके से यूज करना है, आप इसके अंदर पेजेस बनाइए, आपको इसके अंदर स्टोरीज बनानी है, वो सारी चीजें आप इसके अंदर कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि इसी subdomain को यूज करके आप कैसे वेब स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं और वेब स्टोरी क्रिएट करने के लिए आपको कौन कौन से प्लगइन्स की जरूरत पड़ेगी और कौन सी थीम आप यूज कर सकते हैं। उसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगी कि आप चैट जीपीटी का यूज़ करके कैसे एक अच्छा सा वेब स्टोरी क्रिएट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।